Hello students, welcome to upciss। Tally series का lecture नंबर 47 है और आज हम इस वीडियो में मार्च की जो एंट्री है वो कंप्लीट करेंगे। पिछले वीडियो में हमने फरवरी तक जो था वो कंप्लीट कर लिया था, ट्रायल बैलेंस वगैरह सब कंप्लीट कर लिए थे और ये फाइनेंशियल ईयर का जो होगा ये लास्ट मंथ है मार्च, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और बीच में यहाँ पर चार पाँच दिनों तक लगभग वीडियो अपलोड नहीं हो पाए थे, उसके लिए सॉरी। और अब आगे से जो है वीडियो कंटिन्यू आपको मिलते रहेंगे, पर डे अपलोड होंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। और मार्च की जो पहली एंट्री है यानी क्वेश्चन नंबर 98, इसमें क्या हो रहा है देखिए, Shyam trading company Jaipur return sales return. मतलब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, श्याम ट्रेडिंग कंपनी जो है ये क्या कर रही है, रिटर्न कर रही है, यानी इसे बोलेंगे सेल्स रिटर्न, यानी कि हमने बेच दिया होगा, अब वो किसी कारण से माल जो है वापस कर रहे हैं, ठीक है, यानी सेल्स रिटर्न हो रहा है। सिंपल सी एंट्री है, ऐसी एंट्री हम पहले कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आइटम नेम और क्वांटिटी, रेट, डिस्काउंट ये सब दिया गया है। डिस्काउंट जब हमने बेचा था माल को तो डिस्काउंट वहाँ पर दिया था, जब वापस लेंगे तो वहाँ पर भी डिस्काउंट हम लेंगे, ठीक है। मतलब एज it is उसकी अपोजिट एंट्री होती है, I think समझ गए होंगे। तो यहाँ पर जो आपका वाउचर होगा वो होगा क्रेडिट नोट। आपको याद होगा सेल्स रिटर्न में हम क्रेडिट नोट वाउचर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सेल्स रिटर्न में कौन सा वाउचर लगेगा, क्रेडिट नोट। तो यहाँ पर हम चलते हैं tally में। पहले तो यहाँ पर आपको हम दिखा देते हैं, यहाँ पर फरवरी तक की जो एंट्री है वो कंप्लीट हो चुकी है। ऊपर आप देख सकते हैं फरवरी तक की एंट्री कंप्लीट क्लियर है, ठीक है। तो वापस आते हैं और चलते हैं यहाँ पर हम accounting वाउचर में। और यहाँ पर सबसे पहले तो हम डेट चेंज करेंगे एक माइनस तीन यानी एक मार्च, और अब यहाँ पर हम एंट्री करना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर पहली एंट्री जो है वो सेल्स रिटर्न की है, जिसमें हमारा वाउचर लगेगा क्रेडिट नोट, और क्रेडिट नोट की जो शॉर्टकट की है वो आपकी है कंट्रोल एफ एट। हमने बताया है कि यहाँ पर क्रेडिट नोट की शॉर्ट की एफ एट लिखी है और इसके नीचे डबल अंडरलाइन है। डबल अंडरलाइन का मतलब होता है कि इसे आप कंट्रोल के साथ दबाएंगे और सिंगल का मतलब होता है कि आप अल्ट के साथ दबाएंगे और अंडरलाइन नहीं है, इसका मतलब आज आप वो की डायरेक्टली प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम कंट्रोल के साथ में एफ एट प्रेस करेंगे और आपका क्रेडिट नोट आ जाएगा। यहाँ पर ये जो वाउचर आ रहा है तो यहाँ पर देखिए हमारे में जो है ये क्रेडिट दिखा रहा है, पर्टिकुलर्स में क्रेडिट डेबिट आ रहा है, आप में हो सकता ना आ रहा हो। आपको क्या करना है, अगर आप में आ रहा है तो यहाँ पर आपको एज इनवाइस पे सेट कर देना है, ठीक है। यहाँ पर एज इनवाइस पे सेट कर देना। जब एज वाउचर पे सेट होता है तो ये क्रेडिट और डेबिट में एंट्री होती है, हम यहाँ पर एज इनवाइस में सेट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर देखते हैं पार्टी नेम में कौन होगा। पार्टी नेम में यहाँ पर होंगे श्याम ट्रेडिंग कंपनी, क्योंकि यही जो है सेल्स रिटर्न कर रहे हैं, माल वापस कर रहे हैं। तो यहाँ पर पार्टी नेम में हो जाएंगे श्याम ट्रेडिंग कंपनी। इनका लेजर जो है वो पहले से बन चुका है, श्याम ट्रेडिंग कंपनी, इसे हम कंट्रोल ए कर देंगे। यहाँ पर सेल्स लेजर में आपका आ जाएगा सेल्स, ठीक है, सेल्स लेजर में सेल्स आ जाएगा। टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल यहाँ पर सेल्स टैक्सेबल होगा, सेल्स टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। और नेम ऑफ आइटम तो यहाँ पर देखेंगे कौन कौन से आइटम वापस किए हैं। तो एसी वापस किए, बैटरी और सीलिंग फैन, तीन आइटम वापस किए हैं। तो यहाँ पर हम आइटम की लिस्ट बनाते हैं एसी, और एसी यहाँ पर कितनी वापस की है, गोडाउन कौन सा रहेगा, तो गोडाउन यहाँ पर देखते हैं, गोडाउन आपका जयपुर है। हाँ, गोडाउन जो है वो जयपुर है, ठीक है, जयपुर में वापस रख रहे हैं माल को।
तो यहाँ पर आपका गोडाउन जयपुर हो जाएगा। क्वांटिटी कितनी है, वन है और रेट कितना है, रेट है तैंतीस हज़ार रुपये और यहाँ पर डिस्काउंट भी है टेन परसेंट का, इसे बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। चलिए अगला आइटम इसी तरह से, अगला आइटम है बैटरी आपकी, तो यहाँ पर बैटरी गोडाउन आपका जयपुर हो जाएगा, क्वांटिटी यहाँ पर टू है और जो रेट है वो ग्यारह हज़ार है, डिस्काउंट टेन परसेंट और ये भी हो गया। इसी तरह से तीसरा आइटम है ceiling fan, ceiling fan godown Jaipur रहेगा, क्वांटिटी यहाँ पर आपकी होगी टू और रेट जो होगा थर्टीन हंड्रेड, डिस्काउंट टेन परसेंट और ये कंप्लीट हो गया। यहाँ पर साथ ही साथ टैक्स भी लगेगा cgst, क्योंकि ये हम रिटर्न कर रहे हैं, तो यहाँ पर cgst और यहाँ पर sgst, ठीक है। तो ये आपका टैक्स आ गया जो कि बिल्कुल सही है कम्प्लीटली और इस एंट्री को फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर इस ऑप्शन को हम नो रखेंगे और इसे हमने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया। तो ये एंट्री हो गई सेल्स रिटर्न की। आगे देखते हैं अगली एंट्री कौन सी है। अगली एंट्री यहाँ पर है mister Joshi issue a cheque. Mister Joshi ने एक चेक इशू किया पाँच हज़ार रुपये का, किस लिए, रेंट दिया है, सिंपल एंट्री है, वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में रेंट हो जाएगा, ठीक है। और कितना दिया है, पाँच हज़ार रुपये दिया है। रेंट ऑफिस में, ऑफिस का कितना दिया है रेंट, यहाँ पर ऑफिस का दिया है तीन हज़ार रुपये और गोडाउन का कितना दिया है दो हज़ार रुपये, ठीक है। और क्रेडिट में H D F C bank, क्योंकि चेक इशू किया गया था और ये एंट्री हो गई, ठीक है। चलिए अगली एंट्री देखते हैं, mister Joshi return some goods. Mister Joshi यहाँ पर देखिए क्या हुआ, परचेज रिटर्न हुआ है, क्योंकि मिस्टर जोशी यानी कि हमने रिटर्न किया। ध्यान रखना, जब कोई कस्टमर हमारा कस्टमर रिटर्न करता है तो वो सेल्स रिटर्न कहलाता है, उसकी एंट्री क्रेडिट नोट वाउचर पर करते हैं, और जब हम किसी कारण से माल को वापस करते हैं तो वो परचेज रिटर्न होता है, ठीक है। तो मिस्टर जोशी रिटर्न यानी कि हमने रिटर्न किया है कुछ गुड्स, किसको रिटर्न किया है, गीता इंटरप्राइजेस को रिटर्न किए हैं, कौन से गोडाउन से, जयपुर गोडाउन से। और आइटम की लिस्ट ये रही। तो ये एंट्री बहुत ही सिंपल है, ये जाएगी आपकी डेबिट नोट वाउचर पे। डेबिट नोट वाउचर की शॉर्ट की है कंट्रोल एफ नाइन और यहाँ पर ये डेबिट नोट वाउचर लग चुका है और यहाँ पर भी आपको एज इनवॉइस सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये एज इनवॉइस में नेम ऑफ आइटम इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। और पिछले वीडियो में एक कमेंट आई थी, एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर जो है जब हम आइटम क्रिएट करते हैं, एक एंट्री आई थी जिसमें कूलर एक नया आइटम क्रिएट किया गया था, ठीक है। तो पहले उसको थोड़ा सा बता देते हैं कि वहाँ पर प्रॉब्लम क्या थी। देखिए यहाँ पर हम एग्जांपल के लिए कुछ भी ले लेते हैं तब तक। अब जैसे यहाँ पर अगर हम नया आइटम क्रिएट करते हैं, ठीक है, तो अगर हम कोई भी नया आइटम क्रिएट करते हैं, एग्जाम्पल मान लेते हैं कि यहाँ पर हमने कूलर ही क्रिएट कर लिया, हालांकि कूलर पहले से ही है लेकिन यहाँ पर कुछ मीनिंग मिस्टेक कर देंगे, ठीक है। और अब अगर हम इस आइटम को क्रिएट कर रहे हैं और यहाँ पर प्राइमरी और यहाँ पर अगर हम नॉट सेलेक्ट नहीं करते, सीधे से नॉट अप्लीकेबल पे गलती से हो जाता है। बाकी भले ही यहाँ पर हम GST अप्लीकेबल करें, येस करें और ये सारी डिटेल यहाँ पर मान लेते हैं फिल कर देते हैं, तब भी जो है आप जब यहाँ पर सारा कुछ कंप्लीट करने के बाद इसे हम नो कर देते हैं, GST GST से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आपको बस हम समझा रहे हैं। तो यहाँ पर हम गुड सेलेक्ट करते हैं और इसे एक्सेप्ट करते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो है गोडाउन यहाँ पर, तो गोडाउन सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये क्वांटिटी में आया ही नहीं, ठीक है। यहाँ पर सीधे ये जंप कर गया इधर, समझ गए ना, क्वांटिटी में नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि आपने बताया ही नहीं है कि ये जो हमारा आइटम है जो हमने अभी अभी बनाया है कूलर का, तो इसमें यूनिट जो होगी मतलब इसे कैसे मेजर किया जाएगा, ये आपने जब बताया नहीं तो क्वांटिटी में वो ऑप्शन आएगा नहीं, ठीक है, डायरेक्ट जंप कर जाएगा अमाउंट की तरफ। तो अगर ऐसी कभी प्रॉब्लम होती तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ये जो कूलर वाला आइटम है इसे एडिट करना होगा। कैसे एडिट करेंगे तो आपको यहीं पर आना, कंट्रोल के साथ एंटर बटन प्रेस करना है, तो ये एडिटिंग मोड यानी अल्ट्रेशन मोड में आ जाएगा और यहाँ पर आप उसे सही कर सकते हैं। फिर से एंटर करेंगे और यहाँ पर सेलेक्ट कर लें, यूनिट जो होगी ये नौ सौ होगी और बाकी जब यूनिट वहाँ पर आप सेलेक्ट करके सही करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो है क्वांटिटी में ऑप्शन आने लगेगा और यहाँ पर आप क्वांटिटी जो है उसकी डाल सकते हैं। समझ गए ना। तो ये बस उसके लिए था कि अगर आप नौ सी यूनिट नहीं सेलेक्ट करते हैं तो फिर दिक्कत हो जाती है, ठीक है। फिलहाल तो इस वाले जो आइटम को है हम डिलीट करते हैं, अल्ट के साथ डी बटन प्रेस किया और डिलीट कर दिया, तो ये आइटम डिलीट हो जाएगा, ठीक है। आई थिंक समझ गए होंगे। चलिए वापस आते हैं, रिफ्रेश करते हैं इसको। तो कुल मिला के यहाँ पर हम एंट्री कौन से करने वाले थे, एंट्री यहाँ पर हम करने जा रहे थे परचेज रिटर्न की, ठीक है, जो कि पार्टी नेम में गीता इंटरप्राइजेस होंगे। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं पार्टी नेम में गीता इंटरप्राइजेस, ठीक है, गीता इंटरप्राइजेस, और इसे हम एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ पर आपका परचेज होगा और यहाँ पर आपका परचेज टैक्सेबल होगा, परचेज टैक्सेबल, ठीक है, जो कि लास्ट में है, यहाँ पर परचेज टैक्सेबल आपका लास्ट में, और इसे एंटर करेंगे। नेम ऑफ आइटम में यहाँ पर कौन कौन से आइटम यहाँ पर वापस किए गए यानी परचेज रिटर्न हुआ है उसकी एंट्री यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक नज़र देख लेते हैं कौन कौन से हमारे आइटम हैं। तो ये आटा चक्की, एलईडी, एलईडी लैंप्स और एलपीजी स्टोव, ठीक है, ये सारा कुछ वापस किया गया है। तो यहाँ पर हम आइटम की लिस्ट बना देते हैं फटाफट, आपको अच्छे से पता है कैसे यहाँ पर आइटम डालते हैं। गोडाउन यहाँ पर आपका जयपुर होगा, ठीक है, गोडाउन कौन सा होगा, जयपुर रहेगा, ठीक है। और क्वांटिटी यहाँ पर आपकी कितनी होगी, आटा चक्की की क्वांटिटी है टू, रेट यहाँ पर पचपन सौ, डिस्काउंट यहाँ पर बिल्कुल कुछ नहीं है और इसे हमने बना लिया। इसी तरह से हम सारे आइटम की लिस्ट जो है यहाँ पर बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगला आइटम है एलईडी लाइट्स, गोडाउन जयपुर, और यहाँ पर इसकी जो क्वांटिटी है वो फाइव है। तो यहाँ पर हमने जो सारे आइटम की लिस्ट है वो बना ली है, इसे हम साइड में रखते हैं थोड़ा सा, हाँ। और अब एंटर करेंगे और यहाँ पर हम टैक्स भी लगाएंगे, cgst, ठीक है, cgst, और ये आ जाएगा अमाउंट ऑटोमेटिक, फिर sgst, और ये एंट्री फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेंगे। इस ऑप्शन को नो रखेंगे और ये एक्सेप्ट कर लिया हमने, ठीक है। तो ये एंट्री भी हो गई। चलिए अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली एंट्री है mister Rahul Chaudhary issue a cheque sixty five thousand in advance to Manu electronic composition dealer, ठीक है। यहाँ पर जो मनु इलेक्ट्रॉनिक हैं ये कंपोजिशन डीलर हैं, फॉर परचेज टेन प्रिंटर, और हर प्रिंटर का जो रेट है वो छः हज़ार पाँच सौ रुपये है। तो आई थिंक यहाँ पर समझ गए होंगे क्वेश्चन में क्या हो रहा है। देखिए मिस्टर राहुल चौधरी, राहुल चौधरी कौन है, ये हमारे ही मतलब बिजनेस के मतलब ऑनर नहीं कह सकते, लेकिन ऑनर ही हम नॉर्मली कह सकते हैं, ठीक है। मतलब हमारा मिस्टर जोशी और राहुल में कोई फ़र्क नहीं है, यहाँ पर बात करेगा Tally के बेस पर तो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहाँ पर राहुल चौधरी ने एक चेक इशू किया या फिर हम कहते हैं कि मिस्टर जो है मतलब जोशी ने चेक इशू किया है, समझ गए। तो फिलहाल राहुल चौधरी जो है ये इन्हीं के एम्प्लॉय होंगे या हो सकता है पार्टनर हो या कुछ भी हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसा समझ सकते हैं कि मिस्टर जोशी ने जो है चेक इशू किया, यानी हमने चेक इशू किया है कितना, पैंसठ हज़ार रुपये का in advance to Manu electronic for purchase ten printer. मतलब हमने क्या किया है, मनु इलेक्ट्रॉनिक को पैंसठ हज़ार रुपये का एक चेक दे दिया और हमने उनसे कहा है कि हम दस प्रिंटर आपसे खरीदेंगे, ठीक है। हमने क्या कहा कि आपसे हम दस प्रिंटर खरीदेंगे और अभी नहीं खरीदेंगे, आगे खरीदेंगे, ठीक है।
इसी महीने खरीदें या फिर कभी भी खरीदेंगे, जब भी खरीदेंगे, फिलहाल हम पैसा आपको अभी के लिए एडवांस दे रहे हैं, समझ गए ना। तो एडवांस अब पिछले एक एंट्री आई थी जहाँ पर हमने क्या किया था, एडवांस लिया था, आपको याद होगा हमने एडवांस लिया था, यानी हमारे कस्टमर से हमको एडवांस मिला था, तो उसकी एंट्री भी हमने की थी। उसी तरह से यहाँ पर भी एंट्री है, तो जो कस्टमर से हमें एडवांस मिला था वो एंट्री गई थी एडवांस रिसिप्ट पर। किस पे गई थी? एडवांस रिसिप्ट पर। और अब क्या हो रहा है कि हम पेमेंट कर रहे हैं ना, तो ये एंट्री किस पर जाएगी? एडवांस पेमेंट पर, ठीक है, पेमेंट एडवांस पे जाएगी, समझ गए होंगे। और बाकी एंट्री बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दें कि इन्होंने दस प्रिंटर खरीदे हैं और एक प्रिंटर जो है वो पैंसठ सौ का है, तो टोटल कितना हो गया? पैंसठ हज़ार रुपये हो गया, ठीक है। लेकिन फिर यहाँ पर टैक्स कहाँ गया, तो टैक्स कहाँ गया इसके बारे में आपको हम बता दें। तो आपको याद होगा हमने आपको पीछे पढ़ाया था यूआरडी के बारे में, ठीक है, यूआरडी अनरजिस्टर्ड डीलर के बारे में। तो अनरजिस्टर्ड डीलर के केस में क्या हो रहा था कि अगर हम अनरजिस्टर्ड डीलर से माल को खरीद रहे हैं यानी परचेज कर रहे हैं, तो वो जो टैक्स होता था वो टैक्स जो है हम इसको ना पे करके सीधे गवर्नमेंट को पे करते थे, किसको? गवर्नमेंट को, ठीक है। लेकिन इसी केस में अगर हम अनरजिस्टर्ड डीलर को माल बेचेंगे, क्या करेंगे, माल हम उसको अगर बेचते हैं यानी सेल कर रहे हैं, तो इस केस में अनरजिस्टर्ड डीलर से टैक्स हम ले लेते थे, समझ गए ना। मतलब यहाँ पर मिस्टर जोशी है, मिस्टर जोशी यानी कि हम, ये कौन है, एक व्यक्ति है, ठीक है। और ये यहाँ पर क्या कर रहा है कि अगर अनरजिस्टर्ड डीलर से माल खरीद रहा है तो ये उसका जो पैसा है वो गवर्नमेंट को दे रहा है टैक्स का, अनरजिस्टर्ड डीलर को नहीं दे रहा। लेकिन अगर मिस्टर जोशी यूआरडी यानी किसी अनरजिस्टर्ड डीलर को माल बेचते हैं तो ये टैक्स उनसे ले लेते हैं। आई थिंक समझ गए होंगे, ये प्रोसेस है। लेकिन कंपोजिशन डीलर में क्या होता है, देखिए कंपोजिशन डीलर में क्या होता है कि कंपोजिशन डीलर से जब हम माल को खरीदते हैं तो यहाँ पर जो टैक्स होता है, ठीक है, मान लेते हैं ये मिस्टर जोशी यानी कि हम हैं और इनसे कंपोजिशन डीलर से हम माल क्या कर रहे हैं, परचेज कर रहे हैं। तो अगर हम इनसे माल परचेज करेंगे यानी खरीदेंगे तो इस केस में ना तो जो टैक्स का पैसा होगा कंपोजिशन डीलर को मिलेगा और ना ही जो पैसा होगा वो गवर्नमेंट को मिलेगा, समझ गए। यहाँ पर गवर्नमेंट को भी पैसा नहीं मिलेगा, कंपोजिशन डीलर को भी पैसा टैक्स का नहीं मिलेगा। यहाँ पर कुल मिला के कंपोजिशन डीलर से अगर आप खरीद रहे हैं तो वहाँ पर टैक्स हमें पे ही नहीं करना होगा। आई थिंक समझ गए होंगे, वहाँ पर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, बस इतना ध्यान रखना है। कंपोजिशन डीलर से जब हम परचेज करेंगे, ठीक है, कंपोजिशन डीलर से जब हम परचेज करेंगे तो उस केस में जो टैक्स का पैसा होगा ना ही हम कंपोजिशन डीलर को पे करेंगे और ना ही हम गवर्नमेंट को पे करेंगे। लेकिन अगर हम कंपोजिशन डीलर को सेल करेंगे, कंपोजिशन डीलर को सेल करते हैं तो इस केस में जो टैक्स होगा वो कंपोजिशन डीलर से हम वसूल करेंगे, मतलब ले लेंगे, ठीक है। कंपोजिशन डीलर से टैक्स हम ले लेंगे, लेकिन कंपोजिशन डीलर से अगर माल खरीदते हैं तो वहाँ पर टैक्स पे नहीं करेंगे, ना ही उसको ना ही गवर्नमेंट को। आई थिंक समझ गए होंगे। तो इसलिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, कंपोजिशन डीलर से माल को खरीद रहे हैं, इसलिए उसको टैक्स पे नहीं करेंगे और ना ही गवर्नमेंट को पे करेंगे। तो यहाँ पर टैक्स की कोई बात ही नहीं है। सीधे सीधे यहाँ पर दस प्रिंटर खरीदे, पैंसठ सौ रुपये रेट है, टोटल पैंसठ हज़ार हो गए, बस उतना ही हमने चेक इशू कर दिया। और अभी यहाँ पर हमने पेमेंट जो है एडवांस कर दिया है और आगे जाके हम माल खरीद लेंगे। सिंपल से एंट्री है। चलिए इस एंट्री को करते हैं, देखिए कैसे होगी। यहाँ पर हम चलते हैं, वाउचर लगाते हैं पेमेंट और, और यहाँ पर डेबिट कौन होगा, तो देखिए यहाँ पर डेबिट जो हो जाएंगे ये हो जाएंगे आपके मनु इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है। मनु इलेक्ट्रॉनिक क्या होंगे आपके, डेबिट होंगे क्योंकि ये पैसा पा रहे हैं, मतलब इनको हम पैसा दे रहे हैं। तो यहाँ पर इनका लेजर बनेगा क्योंकि पहली बार आ रहे हैं, तो यहाँ पर हम लेजर बनाते हैं मनु इलेक्ट्रॉनिक का, ठीक है। मनु इलेक्ट्रॉनिक्स अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के अंडर, किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर के, क्योंकि ये इनसे हम माल उधार, मतलब उधार तो ऐसे नहीं, पैसा तो हम एडवांस दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर ये जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर में ही, ठीक है। जिनसे हम माल खरीदते हैं वो सन्ड्री क्रेडिटर होते हैं। यहाँ पर हम लगा देंगे कंपोजिशन, ठीक है। मनु इलेक्ट्रॉनिक में यहाँ पर क्या लगाएंगे, कंपोजिशन डीलर लगाएंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर सेट अल्टर GST डिटेल को यस कर देंगे और यहाँ पर हम फिर से सेट कर देंगे एक बार कंपोजिशन और फाइनली इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इनका अमाउंट कितना है, तो ये पैंसठ हज़ार रुपये हम दे रहे हैं, ठीक है, पैंसठ हज़ार। और क्रेडिट में यहाँ पर HDFC bank हो जाएगी क्योंकि जो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एडवांस दे रहे हैं, ठीक है। तो ये एंट्री हो चुकी है और अब यहाँ पर हमें टैक्स का कोई एडजस्टमेंट नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टैक्स लगा ही नहीं है, सिंपल सी एंट्री थी, पैसा बस हमने दिया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगली एंट्री हमारी है Mister Joshi paid five hundred toward mobile phone expenses, यानी टेलीफोन का बिल दिया है। सिंपल सी एंट्री है, टेलीफोन एक्सपेंसेज हो जाएगा, टेलीफोन एक्सपेंसेज पाँच सौ रुपये और क्रेडिट में यहाँ पर कैश हो जाएगा, कैश ही है, ठीक है। क्रेडिट में क्या हो जाएगा, कैश, और ये एक्सेप्ट हो गई एंट्री, ठीक है। अगली एंट्री, अगली एंट्री है mister Joshi paid cash thirteen thousand five hundred, मतलब यहाँ पर सैलरी दी गई है तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में आपका सैलरी हो जाएगा। सैलरी एक्सपेंसेस कितना दिया, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये दी है। और सैलरी यहाँ पर ममता शर्मा को कितनी दी है, पाँच हज़ार रुपये दी है। फिर राजेश को कितनी दी है, तीन हज़ार रुपये दी है। और मनोज को कितनी दी है, मनोज को भी यहाँ पर तीन हज़ार रुपये सैलरी दी गई है। और उसके बाद लास्ट में बचते हैं महेंद्र सिंह, महेंद्र सिंह दो हज़ार रुपये, ठीक है, पच्चीस सौ रुपये होगा, ठीक है। चलिए तो ये एंट्री भी हो गई, क्रेडिट में कैश होगा और इसको भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है Mister Joshi issue a cheque six lakh thirty three thousand five hundred from Geeta enterprises Jodhpur in full settlement of bill dated, मतलब यहाँ पर डेट दी गई है और यहाँ पर ये डेट दी गई, यानी इतनी से इतनी डेट तक का जो बिल था वो पे कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा वाउचर पेमेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट डेबिट में कौन होगा, डेबिट में यहाँ पर होंगे गीता एंटरप्राइजेस, ठीक है, गीता एंटरप्राइजेस। इनका जो अमाउंट आ रहा है वो कितना आ रहा है, देखिए छः लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ छियासी रुपये, ठीक है। और यहाँ पर ये पेमेंट कितना कर रहे हैं, तो देखिए पेमेंट कर रहे हैं छः लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। और यहाँ पर है कितना, छियासी, मतलब छियासी रुपये आपका क्या हो गया, छियासी रुपये जो है ये आपका हो गया डिस्काउंट। और ये डिस्काउंट होगा क्या, तो देखिए यहाँ पर मिस्टर जोशी यानी हम चेक इशू कर रहे हैं, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, पेमेंट दे रहे हैं। तो देना छः लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ छियासी था और दे रहे हैं छः छः लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ, तो यहाँ पर छियासी रुपये हमारा डिस्काउंट हो गया। और कौन सा डिस्काउंट हुआ, इनकम वाला, ठीक है, डिस्काउंट रिसीव्ड हुआ है। तो डेबिट में हो जाएंगे गीता इंटरप्राइजेस छः तैंतीस पाँच सौ छियासी, पूरा पूरा अमाउंट होगा। और एंटर करेंगे, यहाँ पर चेक इशू कर रहे हैं तो बैंक हो जाएगी कितना, छः तैंतीस पाँच सौ रुपये। और बाकी जो दूसरी बार क्रेडिट होगा वो आपका होगा डिस्काउंट रिसीव्ड, डिस्काउंट रिसीव्ड हो जाएगा, ठीक है।
यानी डिस्काउंट आर नाम से लेजर बना रखा है और ये एंट्री देखिए हो गई, ठीक है, ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई। चलिए अगली एंट्री देखते हैं। अगली entry mister Joshi received a cheque. अब यहाँ पर मिस्टर जोशी जो है वो चेक रिसीव कर रहे हैं चार लाख इक्यासी हज़ार चार सौ रुपये का, किससे, श्याम ट्रेडिंग कंपनी से। तो यहाँ पर भी जो ये एंट्री है ये रिसिप्ट वाउचर पे होगी, तो यहाँ पर क्रेडिट में हो जाएंगे श्याम ट्रेडिंग कंपनी, क्योंकि ये दे रहे हैं श्याम ट्रेडिंग कंपनी। इनका श्याम ट्रेडिंग कंपनी का अमाउंट कितना है, चार लाख इक्यासी हज़ार चार सौ बीस रुपये, और दे कितना रहे हैं, चार लाख इक्यासी हज़ार चार सौ रुपये, मतलब बीस रुपये यहाँ पर आपके क्या हो गया, डिस्काउंट हो गया। और ये जो डिस्काउंट हुआ है ये एक्सपेंसेज हुआ है, कैसे आपको पता चल गया होगा, क्योंकि यहाँ पर हम जो है डिस्काउंट मतलब मिलना कितना था, चार लाख इक्यासी हज़ार चार सौ बीस, और मिल कितना रहा है तो आपको पता ही है, आपको बीस रुपये कम मिल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, डिस्काउंट एक्सपेंसेज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो फिलहाल चेक कितने का मतलब मिल रहा है, चार इक्यासी चार सौ का, और एक बार और डेबिट होगा आपका डिस्काउंट एक्सपेंसेज वाला, यानी ये डिस्काउंट बीस रुपये से, और ये एंट्री भी आपकी एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। चलिए अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली एंट्री है mister Joshi purchase the following item to Jaipur electronics, ठीक है। और ये जो यहाँ पर आइटम खरीद रहे हैं जयपुर इलेक्ट्रॉनिक्स से, ठीक है। देखिए जयपुर इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब ये आ, उसका नाम ही है, कंपनी हो या फिर शॉप हो, उसका नाम है जयपुर इलेक्ट्रॉनिक, हम इसी से माल खरीद रहे हैं। और ये क्या है, कंपोजिशन डीलर है। तो हमने आपको थोड़ी देर पहले अभी बताया था कि जब भी हम कंपोजिशन डीलर से माल खरीदते हैं, ठीक है, परचेज करते हैं, तो वहाँ पर टैक्स नहीं लगता। तो इस एंट्री में आप देखेंगे यहाँ पर टैक्स जो है वो नहीं लगा है, तो आई थिंक समझ गए होंगे। तो यहाँ पर ये बिना टैक्स के हमें एंट्री करनी है। तो यहाँ पर जयपुर इलेक्ट्रॉनिक्स का लेज़र बनेगा और गोडाउन यहाँ पर कौन सा है, जयपुर है। तो सिंपल सी एंट्री है, बस आप इसमें जो है टैक्स नहीं लगाएंगे क्योंकि ये कंपोजिशन डीलर है। तो वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा परचेज, और पार्टी नेम में यहाँ पर आपके हो जाएंगे जयपुर इलेक्ट्रॉनिक्स, जिनका लेज़र बनेगा। तो यहाँ पर हम लेज़र बनाते हैं जयपुर इलेक्ट्रॉनिक्स, और अंडर ये जाएंगे, अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के, क्योंकि इनसे माल खरीद ही रहे हैं तो सन्ड्री क्रेडिटर ही होगा। और यहाँ पर हम लास्ट में आएंगे और इनको कर देंगे यहाँ पर कंपोजिशन डीलर, और GST डिटेल जो है ये यस करेंगे, और यहाँ पर भी कंपोजिशन, और फाइनली इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया, इसे भी कंट्रोल ऐसे एक्सेप्ट करते हैं। परचेज लेजर में यहाँ पर परचेज होगा, यहाँ पर आपका जो है अब की बार लगेगा परचेज फ्रॉम कंपोजिशन डीलर। यहाँ पर आपको ढूंढना होगा, ये देखिए यहाँ पर लिखा है परचेज फ्रॉम कंपोजिशन डीलर, ठीक है। तो यहाँ पर परचेज टैक्सेबल नहीं लगाना है, इस चीज़ का आपका ध्यान रखना है, ठीक है। तो परचेज फ्रॉम कंपोजिशन डीलर, और ये एंट्री यहाँ पर आ गई। अब यहाँ पर हम आइटम के लिस्ट बना देंगे, ठीक है। यहाँ पर हम आइटम की जो लिस्ट है वो क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर आइटम जो हमारे हैं वो AC, washing machine, refrigerator, electric iron, microwave और इलेक्ट्रिक केटल, ठीक है। वॉशिंग मशीन आई थिंक हमें लगता है शायद ये पहला नया आइटम है, देखते हैं क्या वॉशिंग मशीन का पहले से बना है। हाँ नहीं, ये नया आइटम नहीं, पुराना ही है। चलिए तो ये आइटम की लिस्ट यहाँ पर हम फटाफट रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एसी हो जाएगा पहला आइटम एसी, गोडाउन यहाँ पर होगा आपका जयपुर, आपको पता है गोडाउन कौन सा होगा, जयपुर गोडाउन रहेगा। और क्वांटिटी कितनी है, क्वांटिटी टेन है। रेट कितना है, रेट है तेईस हज़ार रुपये। और ये आपका हो गया, ठीक है। चलिए अगला आइटम इसी तरह से, अगला आइटम है वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन यहाँ पर गोडाउन जयपुर रहेगा, क्वांटिटी यहाँ पर टेन होगी और इसी तरह से सारे आइटम की लिस्ट बन जाएगी। तो यहाँ पर वीडियो को हम पॉज करते हैं, कोई कन्फ्यूज़न हो, कुछ समझ ना आया हो आप कमेंट करें और आपके कमेंट का जो रिप्लाई है वो आपको हम ज़रूर देंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आइटम की लिस्ट हम बना लेते हैं। तो यहाँ पर ये एंट्री हो गई है और यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर टैक्स नहीं लगना है। क्यों नहीं लगना है? क्योंकि ये कंपोजिशन डीलर है, ठीक है। और हमने आपको बताया कि composition dealer, unregistered dealer, regular, ये सब क्या होते हैं, इसके इसके बारे में आपको एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये एंट्री भी हो गई है और अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली entry, Mister Joshi sold following item to Star Home Appliances Jaipur against advance receipt on dated, यहाँ पर डेट बताई गई है। तो आपको याद होगा कि हमें अड़तालीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये जो था ये हमें पिछले महीने यानी कि फरवरी में स्टार होम अप्लायंसेस से मिला था एडवांस। और ये अभी क्या कर रहे हैं, मतलब खरीद रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, सोल्ड कर रहे हैं, समझ गए ना। तो यहाँ पर जो अभी हम सोल्ड कर रहे हैं यानी बेच रहे हैं माल को, तो यहाँ पर इनका जो पैसा है वो ऑलरेडी एडवांस मिल चुका है। आप देखेंगे पीछे यहाँ पर आपको हम दिखाते हैं इक्कीस दो वाली एंट्री यानी कि फरवरी में, ठीक है। तो ऊपर चलते हैं और फरवरी की एंट्री आपको हम दिखाते हैं। तो ये देखिए ये वाली एंट्री थी, यहाँ पर मिस्टर राहुल चौधरी ने क्या किया था, यहाँ पर रिसीव किया था अड़तालीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये। तो आपको याद होगा कि अड़तालीस हज़ार छः सौ चालीस में अड़तीस हज़ार रुपये जो था ये आपका क्या था, मतलब जो आइटम खरीदने वाले थे वो था, बाकी इसमें जो था वो आपका टैक्स का अमाउंट था। तो हमने इस एंट्री को दो पार्ट में किया था, एक तो अड़तीस हज़ार रुपये हमने क्या किया था, रिसीव किया था एडवांस पे, और बाकी जो था वो हमने टैक्स की लाइबिलिटी इंक्रीज की थी। आपको याद होगा टैक्स की लाइबिलिटी हमने क्या किया था, इंक्रीज किया था। तो अभी यहाँ पर जो अभी एंट्री आई है यहाँ पर हमें टैक्स की लाइबिलिटीज को जो है डिक्रीज करना होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर बढ़ते हैं और इस एंट्री को हमें कैसे करना है इसको समझते हैं। आपको इतना तो पता चल गया कि पीछे जब पैसा हमें एडवांस मिला था, एंट्री कहाँ गई, हाँ ये रही, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अभी क्या हुआ है कि वो आइटम जो है मतलब वो जो माल है वो खरीद रहे हैं। तो पहले इन्होंने पैसा दे दिया था, उसकी हमने टैक्स लाइबिलिटी उस टाइम इंक्रीज कर दी थी, और अभी इनको हम माल बेच रहे हैं, तो जब माल बेचेंगे तो टैक्स तो वहाँ पर लगेगा ही, समझ गए ना, टैक्स तो वहाँ पर लगेगा ही। तो हमने जो टैक्स की लाइबिलिटी टेम्परेरी बेस पे इंक्रीज की थी, अब उसे हम क्या करेंगे, डिक्रीज कर देंगे, समझ गए ना। चलिए तो इस एंट्री को कैसे करना समझते हैं इसको, इसे हम हटाते हैं और इस एंट्री को करते हैं। कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, और कमेंट आप ज़रूर करें, क्वेश्चन ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन नहीं करेंगे तब तक फिर आप इसका मतलब सीरियसली पढ़ नहीं रहे हैं या फिर प्रॉब्लम है। देखिए आप कितने भी मतलब इंटेलिजेंट हों, लेकिन वहाँ पर आप कहीं ना कहीं तो ज़रूर फंसेंगे, ठीक है। हमने भी जब हम खुद पढ़ाई कर रहे थे तो हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए थे, ठीक है, क्योंकि जब आप क्वेश्चन करना सीख लेते हैं तो वहाँ पर आपके डाउट्स जो होते हैं वो क्लियर होने लगते हैं। तो आप वो कमेंट करके हमें बताया करें जहाँ भी समझ में ना आए, जो टॉपिक समझ में आए, और हम आपको वो कमेंट का रिप्लाई करेंगे या फिर उसके लिए एक सेपरेट वीडियो भी बना के प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम अब इस एंट्री को करते हैं। तो Tally में चलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर जो हमने सेल किया है, हमने क्या किया है, यहाँ पर सेल किया है, तो सेल की एंट्री करेंगे और सेल की एंट्री बिल्कुल नॉर्मल वैसे ही करेंगे जैसे कि हम अभी तक करते आ रहे थे। तो यहाँ पर वाउचर सेल्स होगा, पार्टी नेम में कौन होंगे, पार्टी नेम में यहाँ पर हो जाएंगे स्टार होम अप्लायंसेस, जिनका लेजर पहले से बन चुका है, तो यहाँ पर स्टार हो जाएंगे। वापस आते हैं स्टार, ठीक है, स्टार होम अप्लायंसेस, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और इनका यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं अड़तालीस हज़ार छः सौ चालीस ये ऑलरेडी है क्योंकि इन्होंने एडवांस दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर सेल्स लेजर में क्या हो जाएगा आपका, सेल्स हो जाएगा, सेल्स यहाँ पर टैक्सेबल होगा, सेल्स यहाँ पर आपका क्या होगा, टैक्सेबल होगा, बिल्कुल सेल्स की तरीके से एंट्री होगी। और यहाँ पर नेम ऑफ आइटम क्या है, माइक्रोवेव है, ठीक है। और कौन से गोडाउन से यहाँ पर दे रहे हैं, तो ये गोडाउन यहाँ पर है जयपुर, आप क्वेश्चन में देख सकते हैं। क्वांटिटी कितनी है, फोर है, और रेट यहाँ पर कितना है, नौ हज़ार पाँच सौ रुपये है। तो टोटल कितना हो गया, अड़तीस हज़ार रुपये हो गया। और यहाँ पर लगेगा आपका cgst, ठीक है, cgst लगेगा, और फिर लगेगा आपका sgst, sgst भी आपका लगेगा। तो ये तो हो गई नॉर्मली जो सेल्स की एंट्री हम करते हैं वैसी हो गई, ठीक है। अब जब हमने मतलब एडवांस लिया था तो वहाँ पर टैक्स लायबिलिटी जो इंक्रीज की थी, अब ये एंट्री करने के बाद हम टैक्स लायबिलिटी को डिक्रीज कर देंगे और ये दोनों एंट्रियाँ आपस में कट जाएंगी क्योंकि यहाँ इंक्रीज किया और यहाँ पर हम डिक्रीज कर देंगे, तो इससे कोई मतलब नहीं रहेगा, जो हमने अभी अभी सेल्स की एंट्री की है वो रहेगी। समझ गए ना? तो I think समझ गए होंगे, इस तरह से एडजस्टमेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं, और जो अगला क्वेश्चन है वो इसी से रिलेटेड है। मिस्टर जोशी ने क्या किया है, क्लेम किया है। यहाँ पर देखिए, Mister Joshi claim for input tax credit against advance receipt on dated 21/2/2018 from Star Home Appliances, ठीक। तो यहाँ पर देखिए अगली एंट्री में वही बताया गया कि हमें कैसे उसकी मतलब जो लायबिलिटी है वो डिक्रीज करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, तो टैक्स लायबिलिटी डिक्रीज करने के लिए हमें जाना होगा यहाँ पर जनरल वाउचर में, ठीक है। जनरल वाउचर में जाएंगे और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे स्टैट पेमेंट पर, ठीक है, यानी स्टैट एडजस्टमेंट, स्टैट एडजस्टमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा क्या है, तो यहाँ पर हम बताएंगे GST है। करना क्या है, टैक्स लायबिलिटी इंक्रीज करनी है डिक्रीज, तो हमें क्या करना है, डिक्रीज करना है, डिक्रीज ऑफ टैक्स लायबिलिटी। और यहाँ पर हम सेट करेंगे एडजस्ट अगेंस्ट क्रेडिट, ठीक है। यहाँ पर हम सेट करेंगे एडजस्टमेंट अगेंस्ट क्रेडिट क्योंकि यहाँ पर हमें क्रेडिट चाहिए और टैक्स लायबिलिटी डिक्रीज करनी है। तो इस ऑप्शन को हमने सेलेक्ट कर लिया। डेबिट में यहाँ पर देखिए कौन होगा, डेबिट में हो जाएगा cgst। पहले जब हमने टैक्स लायबिलिटी इंक्रीज की थी तो वहाँ पर डेबिट में था tax on reverse receipt, advance receipt, ठीक है। आपको याद होगा, नहीं याद है तो आप पिछली वाली एंट्री को चेक करें। यहाँ पर रेट कितना था, तो रेट यहाँ पर आपका था फोर्टीन परसेंट, ठीक है। कितना था? फोर्टीन परसेंट, क्योंकि टोटल GST का जो टैक्स था वो कितना था? ट्वेंटी एट, तो यहाँ पर ट्वेंटी एट का हाफ होगा फोर्टीन परसेंट, ठीक है। टैक्सेबल वैल्यू कितनी थी? अड़तालीस, सॉरी अड़तीस हज़ार रुपये, टैक्सेबल वैल्यू अड़तीस हज़ार रुपये थी। और cgst का यहाँ पर आपका अमाउंट कितना हो जाएगा? cgst का अमाउंट होगा तिरपन बीस, ठीक है, पाँच हज़ार तीन सौ बीस रुपये। दूसरी बार यहाँ पर आपका फिर से डेबिट होगा और अब की बार डेबिट होगा sgst, ठीक है, डेबिट द्वारा होगा कौन सा? sgst, और फोर्टीन परसेंट अड़तीस हज़ार, और यहाँ पर आपका हो जाएगा तिरपन बीस, यानी वही सेम अमाउंट। उसके बाद यहाँ पर आपका क्रेडिट होगा टैक्स ऑन एडवांस रिसिप्ट। आपको याद होगा हमने जब एडवांस लिया था तो हमने एक नया लेजर बनाया था टैक्स ऑन एडवांस रिसिप्ट का, तब वहाँ पर हमने इसे डेबिट किया था और अब यहाँ पर इसे हम क्रेडिट करेंगे तो ये इसका अमाउंट जीरो हो जाएगा और ये फाइनली हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाली जो एंट्री थी वो भी आपकी हो गई, ठीक है। यहाँ पर ये दोनों एंट्रियाँ हो गई, दोनों एक दूसरे से रिलेटेड थी, ठीक है। यहाँ पर मिस्टर जोशी ने जब सोल्ड किया उसकी अलग एंट्री की और यहाँ पर हमने टैक्स के लिए जो क्रेडिट लिया उसके लिए हमने अलग एंट्री की, जहाँ पर हमने टैक्स लायबिलिटी को डिक्रीज कर दिया। पहले जब एडवांस मिला था तो हमने एडवांस लिया था और टैक्स लायबिलिटी को इंक्रीज किया था, दो चीज़ें वहाँ पर हमने की थी और यहाँ पर भी हमने दो चीज़ें की हैं, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है mister Joshi sold following item to Metro Electronics Jaipur, और यहाँ पर ये कंज्यूमर हैं और जो यहाँ पर इन्होंने बेचा है इन कैश यानी कि नगद बेचा है, पैसा हमें नगद मिल गया और हमने ये आइटम बेच दिए, सेल कर दिए। यहाँ पर एक पॉइंट बताया गया है कि all goods are tax exempted, ठीक है। यहाँ पर क्या है देखिए, जितने भी गुड्स हैं यहाँ पर बताया गया जो इनका टैक्स होगा वो एग्जेम्प्टेड होगा यानी खाली होगा, ठीक है, टैक्स यहाँ पर नहीं लगेगा, समझ गए। क्यों नहीं लगेगा, इसके पीछे क्या रीज़न है, कंज्यूमर है इसलिए। तो ये सारी चीज़ें जो है हम किसी अगले वीडियो में आपको बता देंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर एग्जेम्प्टेड का मतलब और कहाँ पर टैक्सेबल होता है, कहाँ पर आपका कंपोजिशन होता है, ठीक है, और अनरजिस्टर्ड डीलर, इन सभी को जब हम एक वीडियो में सेपरेट एक्सप्लेन करेंगे, मतलब सभी में डिफरेंस बताएंगे, थ्योरी उनके समझाएंगे, तब आपको बेटर समझ आएगा। और वो सारी चीज़ें अगर हम यहाँ पर समझाएंगे तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। तो पहले तो हम इस एंट्री को कर लेते हैं, फिर जब वो चीज़ें आपको समझाएंगे तो आपको अच्छे से और बेहतर समझ आ जाएंगी, कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। तो बस आप यहाँ पर इतना समझ लें कि जो टैक्स एग्जेम्प्टेड होता है वहाँ पर जो टैक्स होता है वो नहीं लगता है, ठीक है। यहाँ पर हमें टैक्स नहीं लगाना है, इसकी एंट्री हमें सिर्फ करनी है, ठीक है। सोल्ड किया गया है इन कैश, तो यहाँ पर वाउचर हो जाएगा सेल्स, और पार्टी नेम में यहाँ पर आपके हो जाएंगे, और पार्टी नेम में यहाँ पर आपका हो जाएगा कैश, ठीक है। पार्टी नेम में क्या होगा, कैश होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम नगद बेच रहे हैं। सेल्स लेजर में यहाँ पर सेल्स होगा, और यहाँ पर आपका जो और यहाँ पर जो टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल है यहाँ पर आपका हो जाएगा सेल्स टू कंज्यूमर एग्जेम्प्टेड, ठीक है। तो यहाँ पर हम सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एग्जेम्प्टेड का, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सेल्स टू कंज्यूमर एग्जेम्प्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हमें इसी को सेलेक्ट करना है, यहाँ पर हम एंटर करेंगे। ध्यान रखना कहाँ पर क्या सेलेक्ट करना है। टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल के बारे में भी आपको हम बताएंगे एक सेपरेट वीडियो में कि यहाँ पर ये जो टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल इतनी सारी लिस्ट है, इसका क्या मतलब होता है, कौन सी डिटेल कहाँ लगती है, ठीक है। तो नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन ये क्या है, इनके बारे में भी हम बात करेंगे एक वीडियो में, ठीक है।
तो अभी फ़िलहाल आप यहाँ पर इतना समझ लें कि यहाँ पर टैक्स नहीं लगेगा। तो नेम ऑफ आइटम में यहाँ पर आपका आटा चक्की हो जाएगा। आटा चक्की गोडाउन यहाँ पर कौन सा होगा, गोडाउन यहाँ पर होगा आपका जयपुर, ठीक है, गोडाउन जयपुर होगा। कितना यहाँ पर ये सेल कर रहे हैं, तो आटा चक्की ये बेच रहे हैं तीन, और रेट कितना है सात हज़ार रुपये है। और उसके बाद अगला यहाँ पर आइटम जो है वो है आपका एलईडी लाइट्स, ठीक है, आप चेक कर सकते हैं एलईडी लाइट्स गोडाउन जयपुर, इसकी लिस्ट हम आपको बना के दे देते हैं। तो यहाँ पर हमने चारों आइटम की जो लिस्ट है वो बना ली है और इसे फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारा जो टैक्स है वो नहीं लगना है और ये हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। और यहाँ पर अभी आपके सामने जो है ये कुछ नए ऑप्शन आए हैं, ठीक है, नए यहाँ पर कुछ नहीं है। वाई का मतलब एक्सेप्ट करना है, यहाँ पर नो का मतलब एक्सेप्ट नहीं करना, बैक वाउचर पे आ जाओगे, ठीक है। और एक इसमें ऑप्शन आपका नया है जहाँ पर ये पूछ रहा है ओवर राइट करना है, एक्सेप्ट विदाउट कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ओवर राइट करना है, इसलिए यहाँ पर हम ओ सेलेक्ट करेंगे। ओवर राइट क्यों करना है, क्या है, इसके बारे में भी हम आपको बता देंगे जब हम इसके बारे में देखेंगे एग्जाम्प्ट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिलहाल ओ बटन प्रेस करते हैं और ये एंट्री जो है एक्सेप्ट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर ये एंट्री एक्सेप्ट हो गई है। और अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगली entry mister Joshi purchase following item from Manu electronics Jaipur, ठीक है। यहाँ पर मनु इलेक्ट्रॉनिक्स जयपुर से इन्होंने मतलब खरीदा है और ये क्या है, कंपोजिशन डीलर है और पेमेंट जो है इनको एडवांस दे दिया गया था, पेमेंट इनको एडवांस दे दिया गया था, आपको याद होगा अभी इसी महीने हमने दिया था। और ये क्या था, कंपोजिशन डीलर थे तो टैक्स की बात ही नहीं थी। यहाँ पर बाई मिस्टेक यहाँ पर जो है टैक्स आ गया है और साथ में यहाँ पर जो अमाउंट लिखा है ये भी गलत है, ठीक है। यहाँ पर बाई मिस्टेक गलत टाइप हो गया, अड़तालीस हज़ार छः सौ यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर टैक्स भी नहीं होगा आपका, मतलब बस इतना ही होगा। ये दोनों चीज़ें आप हटा सकते हैं यहाँ से, ठीक है, ये नहीं है, गलती से टाइप हो गई है। तो यहाँ पर गोडाउन कौन सा है, जोधपुर है और हम परचेज कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम एंट्री करेंगे परचेज वाउचर पर, ठीक है, परचेज वाउचर। और पार्टी नेम में कौन होगा, तो यहाँ पर पार्टी नेम में आपके हो जाएंगे यहाँ पर आ, मनु इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, मनु इलेक्ट्रॉनिक। और यहाँ पर इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, यहाँ पर परचेज होगा और यहाँ पर आपका हो जाएगा, आपको याद होगा क्या होगा, सोचिए, यहाँ पर आपका होगा परचेज फ्रॉम कंपोजिशन डीलर, क्योंकि यहाँ पर हम कंपोजिशन डीलर से खरीद रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा परचेज फ्रॉम कंपोजिशन डीलर। और नेम ऑफ आइटम में यहाँ पर क्या होगा, देखिए नेम ऑफ आइटम में आपका यहाँ पर है प्रिंटर, ठीक है, दस प्रिंटर है तो यहाँ पर प्रिंटर हो जाएगा। और कितने प्रिंटर हैं, गोडाउन कौन सा होगा, तो गोडाउन यहाँ पर आपका जोधपुर होगा और टेन और यहाँ पर सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड पैंसठ सौ रुपये हो जाएगा। और यहाँ पर ये एंट्री हम एक्सेप्ट कर लेंगे, यहाँ पर जो है टैक्स नहीं लगना है, ठीक है, यहाँ पर इसको हम नो करेंगे और फाइनली इसे जो है हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी हो गई। यहाँ पर टैक्स क्यों नहीं लगना था आपको पता था, कंपोजिशन डीलर में टैक्स नहीं लगता है। अब अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री है जो कि लास्ट एंट्री है और फाइनेंशियल ईयर का ये लास्ट मंथ था मार्च, और मार्च की लास्ट एंट्री है आपकी ये। ये एंट्री करने के बाद आपका ये फाइनेंशियल ईयर पूरा समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो लास्ट एंट्री में यहाँ पर क्या किया गया, मिस्टर जोशी पेड टैक्स, मतलब यहाँ पर GST पे की गई है। तो ये कैसे पे करते हैं टैक्स आपको अच्छे से पता है। यहाँ पर हम चलते हैं और यहाँ पर हम वाउचर लगाते हैं पेमेंट, ठीक है। वाउचर आपका कौन सा हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगा। और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे स्टार्ट पेमेंट पर और यहाँ से हम पेमेंट करना स्टार्ट करेंगे GST। और डेट कहाँ से कहाँ तक, तो डेट जो हमारी होगी वो एक फरवरी से लेकर के आपकी यहाँ पर इकतीस मार्च तक होगी, यानी इकतीस तीन। और यहाँ पर हम सेट करेंगे रेगुलर, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता होगा कि यहाँ पर हमें क्या करना होगा, यूज सिंगल एंट्री मोड वाला जो ऑप्शन है वो ऑन करना होगा, क्योंकि जब भी हम टैक्स पे करते हैं तो यूज सिंगल एंट्री मोड पर करते हैं। तो यहाँ पर हम F12 की प्रेस करेंगे और यहाँ पर सेकंड नंबर का ऑप्शन जो है यूज सिंगल एंट्री मोड, इसे हम यस करेंगे, ठीक है, और इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। अकाउंट में यहाँ पर आपका अकाउंट होगा HDFC बैंक, क्योंकि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं आप देख सकते हैं क्वेश्चन में, यहाँ पर हम जो है वैसे तो यहाँ पर नहीं बताया गया कि चेक से कर रहे हैं या कैसे कर रहे हैं, तो फिलहाल अगर बताया नहीं गया तो इसका सीधा मतलब है कि हम पेमेंट बैंक से कर रहे हैं, यानी HDFC बैंक से करते हैं, ठीक है, टैक्स का जो भी पेमेंट होता है। तो यहाँ पर आपका अकाउंट क्या हो जाएगा, HDFC बैंक हो जाएगा। पर्टिकुलर्स में यहाँ पर आपके आ जाएंगे CGST, यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल दी गई है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर इंटरेस्ट लगा है और पेनल्टी भी लगी है और लेट फीस भी लगी है। और जो GST ये पे कर रहे हैं, ये कौन सी पे कर रहे हैं, ये देखने के लिए आपको जाना होगा ट्रायल बैलेंस में। तो यहाँ पर अमाउंट हम पता करते हैं, वापस चलते हैं एक बार और यहाँ चलते हैं डिस्प्ले ट्रायल बैलेंस, और ट्रायल बैलेंस में यहाँ पर आप देखेंगे ड्यूटी एंड टैक्स में और एंटर करते हैं तो ड्यूटी एंड टैक्स में यहाँ पर सिर्फ CGST और SGST यही दो टैक्स जो है वो बकाया है। IGST तो लगा ही नहीं है फरवरी में, ठीक है, मतलब फरवरी मार्च में IGST नहीं लगाया, तो बस हमें यही दोनों पे करने हैं, साथ में पेनल्टी वगैरह भी है। तो CGST कितना पे करना है, सैंतीस जीरो पंचानवे, ठीक है, सैंतीस हज़ार पंचानवे रुपये, और SGST भी उतना ही है। तो चलिए हम पे करते हैं। पे कैसे करना आपको पता चल गया। यहाँ पर हमने F12 की प्रेस की थी और यहाँ पर हमने use single entry mode option को यस कर लिया था और वाउचर पेमेंट होगा। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे स्टेट पेमेंट पर, स्टेट पेमेंट यहाँ पर हम बताएंगे GST और एक फरवरी से हम इकतीस मार्च तक जमा कर रहे हैं रेगुलर। ये हो गया। अकाउंट यहाँ पर HDFC bank select करेंगे। CGST, CGST आपका कितना होगा सैंतीस जीरो पंचानबे, ठीक है। और फिर उसके बाद SGST, तो यहाँ पर SGST कहाँ गया, ये रहा, और ये भी आपका उतना ही होगा सैंतीस जीरो पंचानबे, ठीक है। इसको हम साइड में रखते हैं थोड़ा सा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपका इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है, तो इंटरेस्ट लगेगा तो यहाँ पर हम इंटरेस्ट लगाते हैं, ठीक है। इंटरेस्ट है आपका नौ सौ पैंसठ रुपये लग रहा है और इंटरेस्ट में यहाँ पर हमें बताना होगा क्या लग रहा है, तो इंटरेस्ट कितना लग रहा है, ये नौ सौ पैंसठ रुपये लग रहा है। पेनल्टी, तो यहाँ पर पेनल्टी लगाएंगे और पेनल्टी आपकी कितनी लग रही है, पहले तो यहाँ पर हम सेट करेंगे पेनल्टी, और ये कितना है तीन हज़ार रुपये है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर लास्ट में है लेट फ़ी, ठीक है। तो लेट फ़ी यहाँ पर हमें बताना होगा कि ये लेट फ़ी है और ये कितना है पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। तो ये आपका पूरा कंप्लीट हो गया, इसे हम नो रखेंगे और फाइनली जो है इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इस एंट्री को भी एक्सेप्ट कर लिया है और ये एंट्री भी पूरी कंप्लीट हो गई। आप देख सकते हैं इंटरेस्ट नौ और पेनल्टी तीन हज़ार, लेट फी पंद्रह सौ रुपये है, ठीक है। तो यहाँ पर Case Study 3 का जो फाइनेंशियल ईयर था इन्वेंट्री मैनेजमेंट विद GST, ये पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है, कंप्लीट कर लिया है और हमने सीख लिया है कि इन्वेंट्री जो होती है, इन्वेंट्री क्या होती है और उसे कैसे मैनेज करते हैं GST के साथ में, जिसमें C G S T, S G S T, I G S T और सारी चीज़ें यहाँ पर हमने लगभग कवर कर ली हैं। कुछ चीज़ें यहाँ पर जो हमने बीच बीच में स्किप कर दी हैं वो इसी कारण से स्किप की हैं क्योंकि वहाँ पर अगर आपको हम बताते तो समझ नहीं आती। अब जो है हम आपको वो सारी चीज़ें एक डिटेल वीडियो में, मतलब एक सेपरेट वीडियो में डिटेल में बता देंगे, ठीक है। जैसे कंपोजिशन डीलर क्या होते हैं और भी कई सारी चीज़ें इसमें छूटी हैं, वो सारा कुछ हम एक बार एनालिसिस करके उसका एक वीडियो कंप्लीट आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। और इसमें Tally में जो फीचर्स बचे हैं आपके, जैसे यहाँ पर इसमें बहुत सारे ऑप्शन बचे हैं अभी, अभी तो इसमें बहुत कुछ है। अल्ट के साथ एफ थ्री करते हैं तो कंपनी इन्फो में यहाँ पर सिक्योरिटी कंट्रोल और बैकअप एंड रिस्टोर क्या होता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट क्या होता है, ये सारी चीज़ें मतलब Tally के जो फीचर्स हैं वो अभी बचे हैं, उसके भी लगभग दो तीन वीडियो आएंगे जिस पर हम Tally के फीचर्स के बारे में बात करेंगे। बाकी यहाँ पर हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद GST पर बात करेंगे, पेरोल मैनेजमेंट, ठीक है, और मैन्युफैक्चरिंग पर भी हम काम करेंगे। तो अभी मान के चलिए कम से कम पंद्रह से बीस वीडियो भी आपको और मिलेंगे Tally के, और पंद्रह बीस वीडियो के बाद आपकी जो Tally की सीरीज है वो पूरी कंप्लीट हो जाएगी। और बाकी आगे जो भी अपडेट्स आते रहेंगे आपको हम बताते रहेंगे। फिलहाल यहाँ पर अभी तक हमने Case Study 1, 2 और 3 तीनों कंप्लीट कर ली हैं। और अब अगला जो हमारा टॉपिक होगा, तो अभी हो सकता है मे बी कि एक दो दिन वीडियो और अपलोड ना हो, क्योंकि अभी जो है यहाँ पर हम चेक करेंगे कि कौन कौन सी चीज़ें हमने स्किप की हैं बीच बीच में जो नहीं पढ़ाई हैं, उनका एक कंप्लीट वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। तो उसमें हो सकता है मे बी दो तीन दिन वीडियो ना मिले, तो परेशान ना हो, आपको दो से तीन दिन बाद जो है कंटिन्यूसली वीडियो मिलना शुरू हो जाएंगे और जो चीज़ें हमने स्किप की हैं वो आपको हम बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हम मार्च का ट्रायल बैलेंस दिखा देते हैं। ये आपका मार्च का ट्रायल बैलेंस है, आप इसे नोट कर लें और अपने ट्रायल बैलेंस के साथ में मैच करें, ठीक है। ये ट्रायल बैलेंस फाइनल है। और आपको यहाँ पर एक चीज़ और बता दें, जैसे आ, हमने Case Study 2 में क्या किया था, Case Study 2 में हमने फिक्स्ड असेट पर क्या किया था, आ, इसका डिप्रिसिएशन निकाला था, विड्रॉल को हमने क्या किया था, कैपिटल से माइनस किया था, यानी इसका एडजस्टमेंट किया था, और भी इसमें हमने कई प्रकार के एडजस्टमेंट किए थे, लेकिन यहाँ पर हमने Case Study 3 में नहीं किए हैं, ठीक है। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको हम पहले ही बता चुके हैं, वो चीज़ें रिपीट नहीं करना चाहते। तो अगर आपको डिप्रिसिएशन वगैरह निकालना नहीं आता, एडजस्टमेंट एंट्री नहीं आती है, तो आप Case Study 2 का जो मार्च मंथ है उसके बाद वाले वीडियो देखें, वहाँ पर आपको पता चल जाएगा, सारी चीज़ें हमने बताई हैं डिप्रिसिएशन निकालना, ठीक है। और कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और चाहें तो यहाँ पर भी आप फिक्स्ड असेट इन सब का डिप्रिसिएशन निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि क्वेश्चन में हमने बताया नहीं था कि इन सब की जो मतलब डिप्रिसिएशन निकालना है वो कैसे निकालना है, किस बेस पे निकालना है, ठीक है। यहाँ पर आप चाहें तो विड्रॉ को एडजस्ट कर सकते हैं, विड्रॉल को एडजस्ट करके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो आप जो जितना हमने बताया आप उतना कीजिए, ट्रायल बैलेंस को मैच कीजिए, उसके बाद में आप इसमें जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस हो गया। बाकी यहाँ पर आप स्टॉक समरी देख सकते हैं, ये आपके स्टॉक हैं, मतलब इसमें ये इतने आइटम इतनी क्वांटिटी में आपके पास जो है वो बचे हैं, ठीक है। आपके पास एसी ग्यारह अवेलेबल है, आटा चक्की मतलब पंद्रह है, ठीक है। इस तरह से आपके पास ये इतने आइटम अभी हैं। टोटल जो यहाँ पर स्टॉक है मतलब आइटम जो बचे हैं वो दो सौ उनहत्तर हैं।
आप में भी इतने ही बचने चाहिए। अगर आप में इतने बच रहे हैं इसका मतलब आपका पूरा स्टॉक आइटम यानी इन्वेंट्री वाला भी काम जो है वो सही है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ठीक है। यहाँ पर आपका देखिए प्रॉफिट हुआ है, यहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ है नेट प्रॉफिट टोटल कितना हुआ है पूरे साल में पाँच लाख अठहत्तर हज़ार रुपये का आपका प्रॉफिट हुआ है, समझ गए ना। तो इनकम कितनी है, मतलब यहाँ पर ये सब पूरा डिटेल आप देख सकते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस तो आपको देखना आता ही है, बनाना भी आता होगा आई थिंक, ठीक है, क्योंकि हमने बनाना जो है वो पहले बताया था। बैलेंस शीट में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी बैलेंस शीट है, तो यहाँ पर लगभग हमने सारी रिपोर्ट आपकी दिखा दी है। और यहाँ पर अगर हम चलें वापस से एक बार ट्रायल बैलेंस में, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमें जो है कोई भी टैक्स पे नहीं करना, ड्यूटी एंड टैक्स जो है ये बिल्कुल ब्लैंक है, कोई भी टैक्स पे नहीं करना है क्योंकि हमने सारे टैक्स गवर्नमेंट को पे कर दिए हैं और सारा कुछ मतलब फाइनल है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर जो Case Study 3 है वो समाप्त होती है। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.